नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Ravi study IQ GK पर। आज मैं आपके लिए 1000 इकोनॉमिक्स के, जिसे कि हम अर्थशास्त्र भी बोलते हैं, इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट हज़ार क्वेश्चन का सेट वन वीडियो लेकर आया हूं। मैं आपको हर सेट में मोस्ट इंपॉर्टेंट इकोनॉमिक्स के क्वेश्चन करवा रहा हूं। फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ये वीडियो और इसके सभी पार्ट आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, आधुनिक अर्थशास्त्र का जनक किसे कहा जाता है? सही आंसर इसका option C Adam Smith. Adam Smith जो हैं इनको आधुनिक अर्थशास्त्र का जनक कहा जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, मिश्रित अर्थव्यवस्था जिसे कि हम मिक्स्ड इकोनॉमी भी बोलते हैं, से क्या अभिप्राय है? सही आंसर इसका ऑप्शन बी सरकारी और निजी क्षेत्र का सह अस्तित्व। मिश्रित अर्थव्यवस्था यानी मिक्स्ड इकोनॉमी वह इकोनॉमी होती है जिसमें सरकारी और निजी क्षेत्र का सह अस्तित्व होता है। ये क्वेश्चन भी फ्रेंड्स एग्जाम में कई बार पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, शुद्ध घरेलू उत्पाद जिसे कि हम एनडीपी भी बोलते हैं प्राप्त किया जाता है। सही आंसर है ऑप्शन सी उपयुक्त दोनों। ऑप्शन ए भी सही है, ऑप्शन बी भी सही है। ऑप्शन ए देखते हैं, जीडीपी में से जब आप डेप्रिसिएशन को माइनस करोगे तो आपके पास एनडीपी आएगा। ठीक है, एनडीपी को मैंने आपको बताया शुद्ध घरेलू उत्पाद बोलते हैं। और फ्रेंड्स जीडीपी का फुल फॉर्म होता है सकल घरेलू उत्पाद। तो फ्रेंड्स ये दोनों ऑप्शन जो थे एक ही थे, बस एक क्यों क्या था डिटेल में लिखा था। ठीक है, और डेप्रिसिएशन को हम मूल्यह्रास भी बोलते हैं, यानी कि सकल घरेलू उत्पाद में से जब आप मूल्यह्रास को घटाओगे तो आपके पास शुद्ध घरेलू उत्पाद आएगा। फ्रेंड्स ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा गया है। फिर जितने भी क्वेश्चन मैं आपको आज करवा रहा हूँ सारे क्वेश्चन एक अच्छे लेवल के हैं जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। चाहे आप SSC, UPSC, PCS किसी भी स्टेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो या पुलिस पटवारी की एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, सभी के लिए ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मानव विकास रिपोर्ट जिसे कि हम ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट भी कहते हैं, कौन सी संस्था जारी करती है? सही आंसर है ऑप्शन ए यूएनडीपी। यूएनडीपी संस्थान जो है ये मानव विकास रिपोर्ट को जारी करता है। फ्रेंड्स यहाँ पे ना बात हुई है यूएनडीपी की। फ्रेंड्स यूएनडीपी का फुल फॉर्म होता है यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन और हिंदी में फुल फॉर्म होता है इसका संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम। और यूएनडीपी की स्थापना जो हुई थी फ्रेंड्स ये 22 नवंबर 1965 में हुई थी। यूएनडीपी का जो फ्रेंड्स हेडक्वार्टर है ये न्यूयॉर्क में है जो कि यूएसए देश में है। और 2020 में अध्यक्ष हैं अचीम स्टेनर यूएनडीपी के, ये भी आपने याद रखना है और यही मानव विकास रिपोर्ट को जारी करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, वृहत अर्थशास्त्र जिसे कि हम मैक्रो इकोनॉमिक्स भी बोलते हैं, शब्द का प्रयोग किसने किया था? सही आंसर इसका option A Ragnar Frisch. Ragnar Frisch जो थे इन्होंने वृहत अर्थशास्त्र यानी मैक्रो इकोनॉमिक्स शब्द का प्रयोग सबसे पहले किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, ये भी एग्जाम में कई बार पूछा गया है। एच डी किन तीन क्षेत्रों में विकास का मापक है? सही आंसर है इसका ऑप्शन बी, स्वास्थ्य, शिक्षा, आमदनी। स्वास्थ्य, शिक्षा, आमदनी, इन तीन क्षेत्रों में विकास का मापक है एचडीआई। फ्रेंड्स यहाँ पे ना वर्ड आया है एचडीआई। एचडीआई का फुल फॉर्म होता है ह्यूमन, यहाँ पे लिख देता हूँ human development index. Human development index जो है ये एचडीआई का फुल फॉर्म होता है। अगर हम हिंदी में बात करें, हिंदी में बोलते हैं मानव विकास सूचकांक, मानव विकास सूचकांक। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। लॉरेंस वक्र, लॉरेंस वक्र को हम लॉरेंस कर्व भी बोलते हैं, क्या दर्शाता है? फ्रेंड्स ये क्वेश्चन भी एग्जाम में कई बार पूछा गया है। सही आंसर है ऑप्शन बी, आय वितरण। आय वितरण को दर्शाता है लॉरेंस वक्र, जिसे कि हम लॉरेंस कर्व भी बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। भारत में आर्थिक सर्वेक्षण सरकारी स्तर पर प्रतिवर्ष कौन प्रकाशित करता है? सही आंसर है इसका ऑप्शन सी, वित्त मंत्रालय। वित्त मंत्रालय जो होता है ये आर्थिक सर्वेक्षण को सरकारी स्तर पर प्रतिवर्ष प्रकाशित करता है। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में कई बार पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। किसी देश में उत्पादन किए गए संपूर्ण सामान और सेवाओं का मूल्य उसका डैश कहलाता है। सही आंसर है ऑप्शन बी, सकल घरेलू उत्पाद। सकल घरेलू उत्पाद को जिसको कि हम जीडीपी भी बोलते हैं, यानी कि ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट या बोलो सकल घरेलू उत्पादन जो होता है ये होता है किसी देश में उत्पादन किए गए संपूर्ण सामान और सेवाओं का मूल्य। ठीक है फ्रेंड्स, ये आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। सकल घरेलू उत्पाद जिसे कि हम जीडीपी भी बोलते हैं प्लस विदेशों से प्राप्त निवल कारक आय किसके बराबर होता है? सही आंसर है इसका ऑप्शन सी, सकल राष्ट्रीय उत्पाद। सकल राष्ट्रीय उत्पाद के बराबर होता है सकल घरेलू उत्पाद, जिसे कि हम जीडीपी भी बोलते हैं, जब इसमें आप जोड़ोगे विदेशों से प्राप्त निवल कारक आय को। फ्रेंड्स ये क्वेश्चन भी एग्जाम में कई बार पूछा गया है। और फ्रेंड्स सकल राष्ट्रीय उत्पाद को हम जीएनपी से भी लिखते हैं। ठीक है, जीएनपी का फुल फॉर्म क्या होता है? Gross national product. Gross national product और हिंदी में बोलते हैं सकल राष्ट्रीय उत्पाद। फ्रेंड्स ये क्वेश्चन भी एग्जाम में कई बार पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। किसने कहा था अर्थशास्त्र धन का विज्ञान है? सही आंसर इसका option A, Adam Smith. Adam Smith जो थे इन्होंने कहा था अर्थशास्त्र जो है ये धन का विज्ञान है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था जिसे कि हम कैपिटलिस्ट इकोनॉमी भी बोलते हैं का मुख्य लक्षण क्या है? सही आंसर है ऑप्शन ए, निजी स्वामित्व। निजी स्वामित्व जो है ये पूंजीवादी अर्थव्यवस्था जिसे कि हम कैपिटलिस्ट इकोनॉमी बोलते हैं का मुख्य लक्षण है। ये भी आपने याद रखना है, एग्जाम में डायरेक्टली पूछा गया क्वेश्चन है। जितने भी क्वेश्चन हैं ये सारे अच्छे लेवल के क्वेश्चन हैं जो एग्जाम में आपको देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा सामान्य संतुलन विश्लेषण। सामान्य संतुलन संतुलन विश्लेषण को हम द जनरल इक्विलिब्रियम एनालिसिस भी बोलते हैं, किसने विकसित किया था? सही आंसर इसका ऑप्शन डी, वालरस। वालरस जो थे इन्होंने सामान्य संतुलन विश्लेषण जिसे कि हम द जनरल इक्विलिब्रियम एनालिसिस बोलते हैं को विकसित किया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। भारत में राष्ट्रीय आय की गणना किसके द्वारा की जाती है? सही आंसर है इसका ऑप्शन बी, केंद्रीय सांख्यिकी संगठन। केंद्रीय सांख्यिकी संगठन जो है इसके द्वारा भारत में राष्ट्रीय आय की गणना की जाती है। और फ्रेंड्स हम केंद्रीय सांख्यिकी संगठन को सीएसओ भी बोलते हैं। इसका फुल फॉर्म होता है सेंट्रल स्टैटिस्टिक्स ऑफिस या बोल सकते हो सेंट्रल स्टैटिस्टिक्स ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। और इसका हेडक्वार्टर जो है फ्रेंड्स वो न्यू दिल्ली में है। न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर और इसकी जो स्थापना हुई थी फ्रेंड्स 2 मई 1951 को हुई थी, ये भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, ये भी एग्जाम में कई बार पूछा गया क्वेश्चन है, इवन UPSC, SSC, PCS में भी कई बार पूछा गया ये। बंद अर्थव्यवस्था जिसे कि हम क्लोज्ड इकोनॉमी भी बोलते हैं, वह अर्थव्यवस्था है जिसमें, सही आंसर इसका ऑप्शन डी, ना तो निर्यात हो ना ही आयात हो। बंद अर्थव्यवस्था जिसे कि हम क्लोज्ड क्लोज्ड इकोनॉमी भी बोलते हैं, ये वह अर्थव्यवस्था होती है जिसमें ना ना ही निर्यात होता है और ना ही आयात होता है, ठीक है फ्रेंड्स, ये भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, भारत में सर्वप्रथम राष्ट्रीय आय का आकलन किसने किया था? सही आंसर इसका ऑप्शन बी, दादा भाई नौरोजी। दादा भाई नौरोजी जो थे इन्होंने भारत में सर्वप्रथम राष्ट्रीय आय का आकलन किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय अर्थव्यवस्था का प्रमुख लक्षण है? सही आंसर है ऑप्शन सी, मिश्रित अर्थव्यवस्था। मिश्रित अर्थव्यवस्था जो है ये भारतीय अर्थव्यवस्था का मुख्य लक्षण है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, भारत में नियोजित अर्थव्यवस्था आधारित है। सही आंसर है इसका ऑप्शन डी, मिश्रित व्यवस्था पर। भारत में जो नियोजित अर्थव्यवस्था है वह मिश्रित व्यवस्था पर आधारित है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, सकल घरेलू उत्पाद डिफ्लेटर। सकल घरेलू उत्पाद डिफ्लेटर जिसे कि हम जीडीपी डिफ्लेटर भी बोलते हैं, शब्द निम्न में से किसके मध्य अनुपात है? सही आंसर है इसका ऑप्शन बी, नॉमिनल जीडीपी और वास्तविक जीडीपी। नॉमिनल जीडीपी और वास्तविक जीडीपी का ये एक अनुपात है सकल घरेलू उत्पाद डिफ्लेटर, जिसे कि हम जीडीपी डिफ्लेटर भी बोलते हैं। यहाँ पे मैं आपके लिख देता हूँ जीडीपी डिफ्लेटर, ये अनुपात किसके है? नॉमिनल जीडीपी के, नॉमिनल जीडीपी और वास्तविक जीडीपी के, ठीक है फ्रेंड्स, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, व्यक्तिगत व्यय योग्य। व्यक्तिगत व्यय योग्य को हम प्रयोज्य आय भी बोलते हैं या बोल सकते हो डिस्पोजेबल इनकम भी बोलते हैं, का अर्थ क्या है? सही आंसर इसका ऑप्शन बी, व्यक्तिगत आय में से जब आप प्रत्यक्ष कर को घटाओगे तो आपके पास आएगा व्यक्तिगत व्यय योग्य, या बोल सकते हो प्रयोज्य आय, या बोल सकते हो डिस्पोजेबल इनकम। ये क्वेश्चन भी फ्रेंड्स एग्जाम में कई बार पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक, जिसे कि हम नाबार्ड भी बोलते हैं, की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना में की गई थी? सही आंसर इसका ऑप्शन डी, छेमी। छेमी पंचवर्षीय योजना में राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक यानी नाबार्ड की स्थापना की गई थी। और फ्रेंड्स नाबार्ड जो है इसकी स्थापना जो हुई थी वो हुई थी 12 जुलाई 1982 को, ठीक है। और इसका जो हेडक्वार्टर है फ्रेंड्स वो मुंबई शहर में है। और इसके जो अध्यक्ष हैं 2020 में, उनका नाम है हर्ष कुमार बनवाला, ठीक है फ्रेंड्स, ये भी आपने याद रखना है। फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं इस वीडियो में आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट 31 क्वेश्चन करवाने वाला हूं अर्थव्यवस्था के यानी इकोनॉमी के। जब आपके ये 31 क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएंगे, सभी क्वेश्चन मैं आपको एक बार रिवीजन भी करवाने वाला हूं, ताकि फ्रेंड्स आपको सभी के सभी क्वेश्चन इसी वीडियो में अच्छे से समझ में आ जाएं और याद भी हो जाएं। लास्ट में मैंने आपके लिए इन सभी क्वेश्चन का टेस्ट रखा है जिसका आंसर आपने मुझे कमेंट करके देना। फ्रेंड्स मैं आपको इतनी शॉर्ट ही देता हूँ, पूरा वीडियो देखने के बाद एक एक क्वेश्चन आपको इसी वीडियो में अच्छे से समझ में आने वाले हैं और याद भी होने वाले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। मूल्य ह्रास, जिसे कि हम डेप्रिसिएशन भी बोलते हैं, किसके मूल्य की हानि है? सही आंसर है ऑप्शन सी, मशीनरी की। मूल्य ह्रास जिसे कि हम डेप्रिसिएशन भी बोलते हैं, ये मशीनरी की हानि है, ठीक है, मशीनरी के मूल्य की हानि है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। महात्मा गांधी की राम राज्य की संकल्पना क्या थी? सही आंसर है इसका ऑप्शन बी, राज्यविहीन समाज। राज्यविहीन समाज जो था ये महात्मा गांधी की राम राज्य की संकल्पना थी। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा पश्च बंकन पश्च बंकन सप्लाई वक्र, जिसे कि हम बैकवर्ड डिपेंडिंग सप्लाई कर्व कहते हैं, का संबंध किससे है? सही आंसर है इसका ऑप्शन बी, श्रम से। पश्च बंकन सप्लाई वक्र जो है, जिसे कि हम बैकवर्ड डिपेंडिंग सप्लाई कर्व भी बोलते हैं, का संबंध जो है श्रम से है, या बोल सकते हो मजदूरी से है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। निम्न में से राष्ट्रीय आय के लिए किसका अधिकतम योगदान है? सही आंसर है इसका ऑप्शन बी, सेवा का, या जिसे कि हम सर्विसेज भी बोलते हैं। राष्ट्रीय आय में जो सबसे अधिकतम योगदान है फ्रेंड्स वो सेवा का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। आर्थिक विकास, जिसे कि हम इकोनॉमिक डेवलपमेंट भी बोलते हैं, का प्रचाल निम्न में से कौन सा है? सही आंसर है इसका ऑप्शन बी, प्रति व्यक्ति मौद्रिक आय। आर्थिक विकास जिसे कि हम इकोनॉमिक डेवलपमेंट भी बोलते हैं, का प्रचार जो है वो प्रति व्यक्ति मौद्रिक आय से है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। डेफिसिट डेफिसिट फाइनेंसिंग का प्रभाव क्या है? सही आंसर है इसका ऑप्शन सी, तरलता में वृद्धि, या बोल सकते हो इंक्रीज इन लिक्विडिटी। तरलता में वृद्धि जो होता है ये डेफिसिट फाइनेंसिंग का प्रभाव है।
नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। मुद्रास्फीति, जिसे कि हम इन्फ्लेशन भी बोलते हैं, को नियंत्रित करने के लिए सरकार को क्या करना चाहिए? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए, रेपो रेट में वृद्धि। रेपो रेट में वृद्धि करनी चाहिए सरकार को अगर मुद्रास्फीति यानी इन्फ्लेशन पे नियंत्रित करना है तो। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं हम। बाजार अर्थव्यवस्था, जिसे कि हम मार्केट इकोनॉमी भी बोलते हैं, वह होती है जो डैश। सही आंसर इसका ऑप्शन ए, सरकारी नियंत्रण से मुक्त हो। बाजार अर्थव्यवस्था, जिसे कि हम मार्केट इकोनॉमी, वह होती है जो सरकारी नियंत्रण से मुक्त हो। ये क्वेश्चन भी फ्रेंड्स एग्जाम में कई बार पूछा गया है। फ्रेंड्स आपको क्वेश्चंस का लेवल देख के पता लग गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, आंतरिक व्यापार, जिसे कि हम इनसाइडर ट्रेडिंग भी बोलते हैं, किससे संबंधित है? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए, शेयर मार्केट से। आंतरिक व्यापार जो है, जिसे कि हम इनसाइडर ट्रेडिंग भी बोलते हैं, इसका संबंध है शेयर मार्केट से। आखिरी क्वेश्चन कर रहे हैं हम इस वीडियो का, किस भारतीय राज्य की जीडीपी यानी ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट सबसे ज़्यादा है, सबसे अधिक है? सही आंसर है इसका ऑप्शन डी, महाराष्ट्र। महाराष्ट्र राज्य जो है, इस राज्य की जो जीडीपी है वो सबसे अधिक है। फ्रेंड्स मैंने आपको ये 31 क्वेश्चन करवाए, उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको सभी क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गए होंगे। अब इस वीडियो का सबसे बेहतरीन पार्ट है फ्रेंड्स रिवीजन, मतलब जितने भी क्वेश्चन मैंने आपको करवाए हैं एक बार फटाफट से रिवीजन करवा देता हूँ ताकि फ्रेंड्स आपको सभी के सभी क्वेश्चन इसी वीडियो में अच्छे से समझ में आ जाएँ और याद भी हो जाएँ। फ्रेंड्स ये सबसे बेहतरीन तरीका होता है पढ़ने का कि पहले आप पढ़ लो फिर आप रिवीजन कर लो। उससे पहले मैं फ्रेंड्स आपको छोटी सी इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ कि अगर आपने करंट अफेयर पढ़ना है तो मेरे करंट अफेयर चैनल पर आके आप पढ़ सकते हो। Current affairs by Ravi study I Q G K channel का नाम है, ठीक है। पहले इस चैनल का नाम था Ravi study I Q G K two point zero, लेकिन हमने नाम चेंज कर दिया है, current affairs by Ravi study I Q G K हो गया है। फ्रेंड्स आप मुझसे लाइव जुड़ सकते हो मेरे ब्लॉगिंग चैनल पे, इसे भी फ्रेंड्स आप सब्सक्राइब कर लीजिए, Ravi X Y Z blogs. Telegram पे, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर सकते हो, Ravi study I Q G के नाम से है। सभी क्वेश्चन बाद में अगर आपने पढ़ने हैं तो वेबसाइट पे जाके पढ़ सकते हो, W W W dot Ravi study I Q G K dot com है। स्पेशल व्हाट्सएप ग्रुप है seven eight one four three three double nine double nine, इसे भी आप ज्वाइन कर लीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं रिवीजन फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है रिवीजन का, आधुनिक अर्थशास्त्र का जनक किसे कहा जाता है? सही आंसर है एडम स्मिथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है रिवीजन का, मिश्रित अर्थव्यवस्था जिसे कि हम मिक्स्ड इकोनॉमी भी बोलते हैं, से क्या अभिप्राय है? सही आंसर है सरकारी और निजी क्षेत्र का सह अस्तित्व। नेक्स्ट क्वेश्चन है रिवीजन का, शुद्ध घरेलू उत्पाद जिसे कि हम एनडीपी भी बोलते हैं प्राप्त किया जाता है। सही आंसर है जीडीपी में से जब आप डेप्रिसिएशन को माइनस करोगे आपके पास एनडीपी आएगा, यानी शुद्ध घरेलू उत्पाद आएगा। इसे फ्रेंड्स हम इस तरह से भी लिखते हैं, जीडीपी का फुल फॉर्म होता है सकल घरेलू उत्पाद में से जब आप मूल्य ह्रास को घटाओगे आपके पास एनडीपी आएगा। फ्रेंड्स ये मैं आपको सभी क्वेश्चंस का रिवीजन करवा रहा हूँ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, मानव विकास रिपोर्ट जिसे कि हम ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट भी कहते हैं, कौन सी संस्था जारी करती है? सही आंसर है यूएनडीपी।
नेक्स्ट क्वेश्चन, बृहत अर्थशास्त्र जिसे कि हम मैक्रो इकोनॉमिक्स भी बोलते हैं, शब्द का प्रयोग किसने किया था? सही आंसर है रागनेर फ्रिस्क ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, एचडीआई किन तीन क्षेत्रों में विकास का मापक है? सही आंसर है स्वास्थ्य, शिक्षा, आमदनी। नेक्स्ट क्वेश्चन है रिवीजन का, लॉरेंस वक्र जिसे कि हम लॉरेंस कर्व भी बोलते हैं, क्या दर्शाता है? सही आंसर है आय वितरण। नेक्स्ट क्वेश्चन है रिवीजन का, भारत में आर्थिक सर्वेक्षण सरकारी स्तर पर प्रति वर्ष कौन प्रकाशित करता है? आंसर है वित्त मंत्रालय। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं रिवीजन का, किसी देश में उत्पादन किए गए संपूर्ण सामान और सेवाओं का मूल्य उसका डैश कहलाता है। आंसर है सकल घरेलू उत्पादन, जिसे कि हम जीडीपी भी बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, सकल घरेलू उत्पाद प्लस विदेशों से प्राप्त निवल कारक आय क्या कहलाता है? आंसर है सकल राष्ट्रीय उत्पाद। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसने कहा था अर्थशास्त्र धन का विज्ञान है? आंसर है एडम स्मिथ। नेक्स्ट क्वेश्चन, पूंजीवादी अर्थव्यवस्था जिसे कि हम कैपिटलिस्ट इकोनॉमी भी बोलते हैं का मुख्य लक्षण क्या है? आंसर है निजी स्वामित्व। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, सामान्य संतुलन विश्लेषण जिसे कि हम द जनरल इक्विलिब्रियम एनालिसिस कहते हैं, किसने विकसित किया था? आंसर है वालरस। भारत में राष्ट्रीय आय की गणना किसके द्वारा की जाती है? आंसर है केंद्रीय सांख्यिकी संगठन। नेक्स्ट क्वेश्चन, बंद अर्थव्यवस्था जिसे कि हम क्लोज्ड इकोनॉमी भी बोलते हैं, वह अर्थव्यवस्था है जिसमें ना तो निर्यात हो ना ही आयात हो। ये क्वेश्चन भी काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है। फ्रेंड्स, इसके बाद जो मैं आपको इन सभी क्वेश्चन का टेस्ट करवाने वाला हूँ, टेस्ट आप जरूर अटेम्प्ट करना क्योंकि टेस्ट ही आपको बेस्ट बनाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में सर्वप्रथम राष्ट्रीय आय का आकलन किसने किया था? आंसर है दादा भाई नौरोजी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कौन सा भारतीय अर्थव्यवस्था का प्रमुख लक्षण है? सही आंसर है इसका मिश्रित अर्थव्यवस्था। भारत में नियोजित अर्थव्यवस्था आधारित है। सही आंसर है मिश्रित अर्थव्यवस्था, मिश्रित व्यवस्था। नेक्स्ट क्वेश्चन, सकल घरेलू उत्पाद डिफ्लेटर, जीडीपी डिफ्लेटर शब्द निम्न में से किसके मध्य अनुपात है? आंसर है नॉमिनल जीडीपी और वास्तविक जीडीपी। व्यक्तिगत व्यय योग्य वह प्रयोज्य आय जिसे कि हम डिस्पोजेबल इनकम भी बोलते हैं का अर्थ है। सही आंसर है व्यक्तिगत आय में से जब आप माइनस करोगे प्रत्यक्ष कर को। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास जिसे कि हम नाबार्ड भी बोलते हैं की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना से की गई थी? आंसर है 6। नेक्स्ट क्वेश्चन, मूल्य ह्रास, मूल्य ह्रास जिसे कि हम डेप्रिसिएशन भी बोलते हैं किसके मूल्य की हानि है? आंसर है मशीनरी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है रिवीजन का, महात्मा गांधी की राम राज्य की संकल्पना क्या थी? आंसर है राज्य विहीन समाज। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं रिवीजन का, पश्च बंकन सप्लाई वक्र, जिसे कि हम बैकवर्ड डिपेंडिंग सप्लाई कर्व भी बोलते हैं, का संबंध किससे है? आंसर है श्रम से। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से राष्ट्रीय आय के लिए किसका अधिकतम योगदान है? आंसर है सेवा। नेक्स्ट क्वेश्चन, आर्थिक विकास, जिसे कि हम इकोनॉमिक डेवलपमेंट भी बोलते हैं, का प्रचाल निम्नलिखित में से कौन सा है? आंसर है प्रति व्यक्ति मौद्रिक आय। नेक्स्ट क्वेश्चन, डेफिसिट फाइनेंसिंग का प्रभाव क्या है? आंसर है तरलता में वृद्धि। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुद्रास्फीति, जिसे कि हम इन्फ्लेशन भी बोलते हैं, को नियंत्रित करने के लिए सरकार को क्या करना चाहिए? आंसर है रेपो रेट में वृद्धि। नेक्स्ट क्वेश्चन, बाजार अर्थव्यवस्था, जिसे कि हम मार्केट इकोनॉमी भी बोलते हैं, वह होती है जो, सही आंसर है सरकारी नियंत्रण से मुक्त हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है रिवीजन का, आंतरिक व्यापार, जिसे कि हम इनसाइडर ट्रेडिंग भी बोलते हैं, किससे संबंधित है? आंसर है शेयर मार्केट। आखिरी क्वेश्चन कर रहे हैं रिवीजन का, किस भारतीय राज्य की जीडीपी सबसे अधिक है? आंसर है महाराष्ट्र राज्य की। फ्रेंड्स, मैंने आपको ये 31 क्वेश्चन करवाए, फिर आपको मैंने सभी क्वेश्चन का रिवीजन भी करवा दिया। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको सभी क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गए होंगे और याद भी हो गए होंगे। फ्रेंड्स, मैंने आपको बिल्कुल बेहतरीन तरीके से पढ़ाया। मैंने पहले आपको सभी क्वेश्चन पढ़ा दिए, फिर मैंने आपको सभी क्वेश्चन का रिवीजन करवा दिया। अब मैं आपको सभी क्वेश्चन का टेस्ट ले रहा हूँ। ये टेस्ट आपने जरूर अटैम्प्ट करना है और अपना आंसर आपने मुझे कमेंट करके बताना है, ठीक है। उससे पहले फ्रेंड्स मैं आपको बता दूँ, फ्रेंड्स एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। अगर आपने करंट अफेयर पढ़ना है तो डेली चार बजे हमारे चैनल पर वीडियो आती है करंट अफेयर की। चैनल का नाम है current affairs by Ravi study I Q G K. पहले इसका नाम था Ravi study I Q G K two point zero, लेकिन हमने नाम इसका चेंज कर दिया है। और फ्रेंड्स मेरा ना एक ब्लॉगिंग चैनल भी है Ravi X Y Z blogs, इसे भी फ्रेंड्स आप सब्सक्राइब कर लीजिए और शेयर कर दीजिए, ठीक है। टेलीग्राम पे, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे जुड़ सकते हो Ravi study I Q G K नाम से। अगर आपने gk पढ़नी है बाद में तो मेरे वेबसाइट पे जाके आप पढ़ सकते हो W W W dot Ravi study I Q G K dot com. Special WhatsApp group है seven eight one four double three double nine double nine, इसे भी फ्रेंड्स आप ज्वाइन कर लीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं टेस्ट। टेस्ट के लिए आपको ऑल द बेस्ट. वीडियो कैसी लगी है ये भी आपने जरूर बताना है। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा टेस्ट का, आधुनिक अर्थशास्त्र का जनक किसे कहा जाता है? चार ऑप्शंस हैं आपकी स्क्रीन के ऊपर, आंसर आपने कमेंट करके बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है टेस्ट का, मिश्रित अर्थव्यवस्था मिक्स्ड इकोनॉमी से क्या अभिप्राय है? फ्रेंड्स अगर आपको ज़्यादा टाइम चाहिए आप वीडियो को पॉज करके टाइम ले सकते हो और अपना आंसर कमेंट करके बताना है। शुद्ध घरेलू उत्पाद एनडीपी प्राप्त किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव विकास रिपोर्ट ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट कौन सी संस्था जारी करती है?
वृहत अर्थशास्त्र मैक्रो इकोनॉमिक्स शब्द का प्रयोग किसने किया था? आंसर आपने कमेंट करके बताना है। एचडीआई किन तीन क्षेत्रों में विकास का मापक है? चार ऑप्शन हैं आपके पास। लॉरेंस वक्र, जिसे कि हम लॉरेंस कर्व भी बोलते हैं, क्या दर्शाता है? चार ऑप्शंस हैं आपके पास। भारत में आर्थिक सर्वेक्षण सरकारी स्तर पर प्रतिवर्ष कौन प्रकाशित करता है? आंसर आपने कमेंट करके बताना है। किसी देश में उत्पादन किए गए संपूर्ण सामान और सेवाओं का मूल्य उसका डैश कहलाता है। सकल घरेलू उत्पाद प्लस विदेशों से प्राप्त निवल कारक आय बराबर होता है। चार ऑप्शंस हैं आपके पास। किसने कहा था अर्थशास्त्र धन का विज्ञान है? पूंजीवादी अर्थव्यवस्था कैपिटलिस्ट इकोनॉमिक्स का मुख्य लक्षण क्या है? सामान्य संतुलन विश्लेषण द जनरल इक्विलिब्रियम एनालिसिस किसने विकसित किया था? भारत में राष्ट्रीय आय की गणना किसके द्वारा की जाती है? चार ऑप्शंस हैं आपके पास, आंसर आपने कमेंट करके देना है। फ्रेंड्स, कंटेंट कैसा लगा आपको, पढ़ाया हुआ कैसा लगा है, कमेंट करके ज़रूर बताना, आप लाइक जरूर करना वीडियो को। बंद अर्थव्यवस्था क्लोज्ड इकोनॉमिक का वह अर्थव्यवस्था है जिसमें भारत में सर्वप्रथम राष्ट्रीय आय का आकलन किसने किया था? निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय अर्थव्यवस्था का प्रमुख लक्षण है? भारत में नियोजित अर्थव्यवस्था आधारित है। सकल घरेलू उत्पाद डिफ्लेटर जीडीपी डिफ्लेटर शब्द निम्न में से किसके मध्य अनुपात है? व्यक्तिगत व्यय योग्य वह प्रयोज्य आय, जिसे कि हम डिस्पोजेबल इनकम बोलते हैं, का अर्थ है। चार ऑप्शंस हैं आपके पास। राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक नाबार्ड की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना में की गई थी?
मूल्य हरा मूल्यह्रास जिसे कि हम डेप्रिसिएशन बोलते हैं, किसके मूल्य की हानि है? आंसर आपने कमेंट करके बताना है। महात्मा गांधी की राम राज्य की संकल्पना संकल्पना क्या थी? चार ऑप्शन हैं आपके पास। पश्च बंकन सप्लाई वक्र, जिसे कि हम बैकवर्ड डिपेंडिंग सप्लाई कर्व कहते हैं, का संबंध किससे है? निम्न में से राष्ट्रीय आय के लिए किसका अधिकतम योगदान है? आर्थिक विकास, जिसे कि हम इकोनॉमिक डेवलपमेंट बोलते हैं, का प्रचार निम्न में से कौन सा है? आंसर आपने कमेंट करके बताना है। डेफिसिट फाइनेंसिंग का प्रभाव क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन, मुद्रा स्फीति जिसे कि हम इन्फ्लेशन भी बोलते हैं, को नियंत्रित करने के लिए सरकार को क्या करना चाहिए? आंसर आपने कमेंट करके बताना है। बाजार अर्थव्यवस्था मार्केट इकोनॉमिक वह होती है। ज़्यादा टाइम चाहिए फ्रेंड्स, आप वीडियो को पॉज करके टाइम ले सकते हो। आंतरिक व्यापार जिसे कि हम इनसाइडर ट्रेडिंग बोलते हैं, किससे संबंधित है? आखिरी क्वेश्चन कर रहे हैं टेस्ट का। किस भारतीय राज्य की जीडीपी सबसे अधिक है? फ्रेंड्स मैंने आपको इकतीस क्वेश्चन करवाए, उसके बाद सभी क्वेश्चन का मैंने आपको रिवीजन करवा दिया और उसके बाद सभी क्वेश्चन का टेस्ट भी ले लिया। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको सभी क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गए होंगे और याद भी हो गए होंगे इसी वीडियो में। फ्रेंड्स ये सबसे बेहतरीन तरीका था पढ़ने का कि पहले आप पढ़ लो, उसके बाद आप रिवीजन कर लो और उसके बाद आप टेस्ट दे दो, ठीक है। फ्रेंड्स ये वीडियो कंप्लीट हो चुकी है, अब मैं आपके लिए नेक्स्ट पार्ट जल्दी लेकर आऊँगा। उससे पहले फ्रेंड्स मैं आपको छोटी सी इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। फ्रेंड्स मेरा करंट अफेयर का चैनल भी आ चुका है, current affairs by Ravi study I Q G K, ये आपने सर्च करना है यूट्यूब पर। पहले इस चैनल का नाम था Ravi study I Q G K two point zero, लेकिन हमने नाम चेंज कर दिया इसका current affairs by Ravi study I Q G K। इसे आप सब्सक्राइब कर लीजिए। सुबह चार बजे वीडियो आती है और डिटेल वाला पीडीएफ दिया जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। मेरा ब्लॉगिंग चैनल भी है रवि एक्स वाई जेड ब्लॉग्स, इसे भी फ्रेंड्स आप सब्सक्राइब कर लीजिए फ्रेंड्स, ठीक है। और अगर आपको सारे के सारे क्वेश्चंस पढ़ने हैं gk के, तो आप मेरे वेबसाइट पर जाके पढ़ सकते हो, W W W dot Ravi study I Q G K dot com है। स्पेशल व्हाट्सएप ग्रुप है seven eight one four three three double nine double nine, इसे भी आप ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम, फेसबुक, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो, Ravi study I Q G के नाम से है। तो फ्रेंड्स अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best.